जिन किसानों के वोट को लेकर प्रदेश की सत्ता पर कॉंग्रेस काजीब हुई है वहीं भाजपा का कहना है कि कमलना सरकार किसानों को खून के आसू रुला रही है वहीं कॉंग्रेस सरकार पर आरोप लगाते हुए भाजपा के पूर्व विधायक नागर सी चोहान ने कहा कि प्रदेश के मुख्य मंतरी कमलनाजी अपने वचन पत्र में कहा था कि कॉंग्रेस की सरकार बनते ही किसानों का बिल हाफ कर दिया जाएगा यहां बिल हाफ नहीं किया है मगर हजारों रुपए बिल में जरूर दिये हैं कई गाउं ऐसे भी है जहां 15-15 दिन के लिए बिजली काट दी गई है किसान अंधिरे में है और सरकार उनकी सुन नहीं रही है पूर्वग में शिवरा सरकार द्वारा किसानों को 200 रुपए में 24 घंटे बिजली दी जा रही थी मगर आज कॉंग्रेस के राज में बिजली गुलो और बिल फूल की तरहां दिये जा रहा है वहीं ग्रामीन कलेक्टर की जंसुनवाई में पहुचकर बिजली समस्या के बारे में शिकायद कर रहे हैं ग्रामीडों ने बताय कि उन गाउं में बिचली तो नहीं दी जा रही है मगर बिल जरूर हजारों रुपे के दिये जा रहा है इस मुद्दे को लेकर भाजपा में आने वाले 28 तारीकों किसानों के साथ बिचली विभाग का घहराव करेगी और कॉंग्रेस की सरकार को सोई में बिलाना का ब दैटर गीस अवइंट इस सी 10 ने पीनिच आल किया में डाइज को बाप कर साथाराव कि लेका जंड़ा है कितने बिलाना के बिल का रारी कितने जा मैंवाग धुबुआ ज़इक ज़ितर है 2300 पिल 9 dall ख़एक आर लिखजार 125 यह आपके भलिया में भी लाइट आई जाए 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 जादा आ रहे हैं लोग परेशान है गाओं की बिज्लियां भी कट गई अली राइज की बात ही है क्या सोचते हैं और आपने सोचल मीडिया भी एक पद्रे भी लिखा है बरतमान में बंद्रदेश में कांग्रेस की सरकार है और कांग्रेस की सरकार ने चुनाओ के समय गरीब और किसानों से वादा किया था कि सिवराज जी की सरकार बिज्ली का बिल 200 रुपे ले रही है रहाम उसको आप करेंगे लेकिन आज देखने में याता है कि बिज्ली का बिल पूरे अलिराज कुझिले में चारो रुपे बड़े बिज्ली के बिल दे जा रहे है अभी एक नानपुर की महिल आई मेरे पास जिसके घर में एक बलफ है एक पंखा है उसने पिछले मेने 2000 रुपे बरा और इस मेने उसका 19,57 रुपे आया है वो बिल मेरे पास बड़ा है उसकी बोपी पूरे अलिराज पूर जिले में बिज्ली के ऐसी हलक करती है कि आतिवासी गरीब का जिना मुश्किल हो रहा है बिर रुपोर्ट खबर मध्य प्रदेश